ये अनार अगर 300 ग्राम का रहेगा तो वन फिफ्टी रुपीज़ डेढ़ सौ रुपये पर के जी यहाँ पे व्यापारी आके लेके जाता है फार्म से। हम इस साल सात से आठ लाख तक की आमदनी का उम्मीद है और खर्चा हमारा ढाई लाख।
सर आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे ravizone farming leader में।
नमस्ते।
नमस्ते। सामने जो दर्शक हैं उन्हें आप एक बार अपना छोटा सा परिचय दें।
नमस्ते जी, मैं अक्षय सागर, महाराष्ट्र सांगली डिस्ट्रिक्ट अटपाड़ी से हूँ। मैंने मास्टर्स किया है एग्रीकल्चर में और हमारे पीछे देख रहे हैं अनार का खेती चल रहा है। हमारे यहाँ अनार चलता है, अनार का खेती बहुत अच्छे अच्छे से चलता है।
तो सागर साहब ये जो आपने अनार लगाया हुआ है वो कितना अनार लगाया हुआ है?
ये अभी डेढ़ एकड़ में है और इसमें लगभग साढ़े चार सौ प्लांट बैठे हैं।
अच्छा तो ये जो हमारा डेढ़ एकड़ का प्लाट है इसको लगाए हुए कितना टाइम हो गया है?
हाँ, अभी ये तीन साल पूरे हो गए हैं, चौथा साल लग गया है।
तीन साल। जी।
यस।
अब बात ये आती है कि कैसी मिट्टी हमारे जो anar ki kheti के लिए चाहिए?
अभी एक अनार के खेती के लिए बहुत अच्छी या काली मिट्टी जो कहते हैं वो नहीं चाहिए, इसको सादी मीडियम मिट्टी चाहिए।
अच्छा। मीडियम मिट्टी होनी चाहिए।
यस, क्योंकि पानी लीच आउट होना चाहिए, इसमें से पानी निकल के जाना चाहिए।
अच्छा।
बारिश गिरी तो पानी खत्म होना चाहिए, रुकना नहीं चाहिए,
अच्छा। हाँ मतलब जल भराव वाली मिट्टी नहीं होनी चाहिए।
नहीं चाहिए।
अभी जैसे कि ये आपने तीन साल के पौधे बताए हैं तो हम ये पौधे जो है कौन से सीजन में लगाते हैं?
अभी साल भर में कभी भी लगा सकते हैं, इसका कोई सीजन नहीं है।
अच्छा कोई भी अच्छा।
लेकिन अब अगर इस महीने में या अगस्त सितंबर अक्टूबर में लगाएंगे तो बारिश गिरती रहती है तो जल्दी से वो सेटल हो जाते हैं, नेचुरली सेटल हो जाते हैं।
हम्म। अच्छा हाँ मतलब वो उनके आगे जो है बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ हाँ।
अभी ये जैसे लाइन से लाइन की दूरी और पौधे से पौधे की दूरी हमने क्या रखी हुई है इसमें?
अभी इसमें 12 फीट की लाइन की दूरी रखी है और पौधे में 10 फीट की रखी है पौधे से पैदा।
हम्म। ये जो दूरियां हैं ये हमने किस लिए इतनी रखी हुई हैं?
हाँ, अभी कैसा रहता है, कैसा रहता है, अभी लेबर प्रॉब्लम आ रहा है पूरे भारत में, तो हम अभी मैकेनाइजेशन कर रहे हैं।
इनका कारण? जी जी।
तो मैकेनाइजेशन में इसका जो स्प्रे रहेगा वो ट्रैक्टर से रहेगा और ट्रैक्टर को छः फीट का तो जगह चाहिए।
हम्म। बिल्कुल। चाहिए बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ, तो इसमें से ब्लोअर निकलेगा तो छः फीट वो लेगा, बाकी का ये पेड़ बढ़ता जाएगा, क्योंकि हम इसको 20-25 साल तक रखते हैं।
जी। रखना है एक में।
हाँ,
अभी जैसे आपने लेबर की बात की कि लेबर की प्रॉब्लम है और अदर कामों में जो मतलब तुड़ाई है या आपका और कोई प्रूनिंग वगैरह करने में उनमें तो लेबर की जरूरत पड़ती है।
प्रूनिंग रहेगा। हाँ, पड़ती है ना। क्या हो रहा है, नए नए फार्म मैकेनाइजेशन के और ट्रैक्टर्स आ रहे हैं अभी।
जी।
ये इसको हम मिट्टी को कुदलना बोलते हैं, इधर खुदाई करते हैं।
अच्छा खुदाई हाँ गुड़ाई करना।
हाँ, तो गुड़ाई करने के लिए अभी साइड रोटर आ गए हैं, रोटावेटर।
अच्छा।
हाँ, तो उससे अभी हो जाता है। पहले कैसा रहता था, एक बगीचे में दस लेबर चार दिन तक लगते थे, लेकिन अभी लेबर का प्रॉब्लम आ रहा है, सभी जगह पे आ रहा है, तो फार्मर ये दिक्कत से जा रहा है।
हम्म।
तो इसमें हम हल ये निकाल रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा फार्म मैकेनाइजेशन करें।
हम्म। जी। अब पौधा जब हम लगाते हैं तो ये पौधा कितने कितने एज का आता है?
हम्म। अभी कैसा है, गुट्टी कलम रहता है इसको।
अच्छा।
आ, इसको जो एयर लेयरिंग बोलते हैं वो गुट्टी कलम रहता है। ये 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 कौड़ी जो रहती है इस टाइप की, इस पे हाँ इस इस पे गुट्टी बांधी जाएगी और ये दो महीने के बाद उसको रूट डेवलप होना चालू हो जाएगा इसमें।
हम्म। यहाँ पे गुट्टी बांधी जाएगी। जी। हम्म।
तो हम इसको कट करके उतारेंगे और एक नर्सरी जो पिशवी रहती है मिट्टी वाली, उसमें भर के रखेंगे दो तीन महीने के लिए।
अच्छा।
ऐसा डेवलप होने के बाद, ऐसा डेवलप होता है वो, हाँ निकल आएगा तो हम लगा देंगे खेत में हमारे।
जब निकल आएगा ये। हम्म। अच्छा, अब जब हम पौधा ज़मीन में लगा देते हैं अपने मतलब पूरा जहाँ पे हमें बगीचा सेटअप करना है, उसके कितने दिन बाद हमारी जो है ये फ्रूटिंग आनी शुरू हो जाती है?
हम्म, हम्म। अभी कैसा हो रहा है, नए नए टेक्निक्स आ रहे हैं तो किसान वो यूज़ करके लगाने के बाद बारह महीने में पहला बाहर ले रहे हैं।
अच्छा।
पहले कैसा रहता था, दो साल ढाई साल लग जाते थे, लेकिन वो अभी जो पीरियड है वो कम कर रहे हैं।
हम्म। कम कम हो गया है।
हाँ, टेक्निकल जो किसान टेक्निक्स यूज़ कर रहे हैं नए नए।
अभी जैसे बारह महीने में हमें हार्वेस्टिंग मिलेगी।
हम्म। नहीं, बारह महीने में हम प्रूनिंग करेंगे तो पहला बाहर पकड़ेंगे, उसके बाद उसको फल फूल लगेगा, फूल के बाद फल आएगा, फल तैयार होने होने का पीरियड जो है वो सेम छः महीने का है।
अच्छा। छः महीने का।
हाँ, तो छः महीने में वो निकल जाएगा।
तो कहीं ना कहीं अगर हम बात करें तो 18 से 20 महीने में पहला हार्वेस्टिंग हो जाए।
हम्म। हाँ, पहला हार्वेस्टिंग हो जाएगा।
और जो पहली हार्वेस्टिंग होगी हमारी वो एक पौधे से कितनी होगी करीब?
एक अभी कैसा है, डिपेंड्स ऑन वो पौधा कितना बड़ा है, आपने उस पर कितना काम किया है, उसको कितना बढ़ाया है, तो उसके हिसाब से रहेगी।
हम्म। हम्म।
पहले साल तो हम पाँच किलो एक पौधे से उतारते हैं, मान के चलो एक एकड़ में हम तीन सौ छियानवे पौधे लगाते हैं, तो पर पौधे को पाँच किलो से हिसाब से दो टन तक हमारा मत हाँ निकलेगा।
जी। हम्म। दो टन तक हमारा जो है यहाँ से प्रोडक्शन हो जाएगी।
यस यस।
और अब जैसे मान लिया ये पौधे हमारे तीन साल के हो गए हैं, तो इन तीन साल के पौधों से हम क्या प्रोडक्शन ले पा रहे हैं?
हाँ हाँ हाँ। अभी जो है हम उतार रहे हैं दस से बारह किलो पर पौधा।
हम्म। जी, दस से बारह किलो। अभी क्या होता है कि जितनी भी हमारी फसलें हैं, कोई ना कोई डिसीज, कोई ना कोई बीमारी, कोई ना कोई दिक्कत ज़रूर है।
यस यस। हम्म हम्म
तो ऐसी क्या कुछ बीमारियां या कोई दिक्कत हैं जो हमारे अनार की खेती में भी हैं?
यस। अनार के खेती में अभी दिक्कतें आनी चालू हो गई है क्योंकि क्लाइमेटिक चेंज हो रहा है, बारिश हर मतलब हर महीने आ रही है कभी ना कभी तो।
जी। हम्म। हाँ, मतलब वो इसे पानी से, बारिश से दिक्कत होती है।
हाँ, दिक्कत होती है।
बिल्कुल।
तो इसमें अभी बैक्टीरियल ब्लाइट मतलब तेलकट कहते हैं मराठी में और इंग्लिश में उसको बैक्टीरियल ब्लाइट कर कहते हैं, उसका ज़्यादा नुकसान हो रहा है।
हम्म।
अभी ये देख सकते हैं इधर अनार पड़ा हुआ है, ये अभी सड़ा हुआ है बैक्टीरियल ब्लाइट की वजह से। इस पर बैक्टीरियल ब्लाइट आके गया, बाद में वो खराब हो गया, हाँ फट गया, तो ऐसे दिक्कत आने लगी है।
अच्छा अच्छा। हाँ, ये फट गया है इसमें। तो
अभी देख सकते हैं इधर भी है, इधर मैं दिखा सकता हूँ,
तो इसकी रोकथाम के लिए हमें क्या करना चाहिए?
अभी मार्केट में अवेलेबल जो है फंजीसाइड्स है, कॉपर वगैरह, वो फंजीसाइड का स्प्रे करना चाहिए। कॉपर युक्त फंजीसाइड्स रहने चाहिए।
अभी मैंने देखा है आपके दूसरे प्लाट पे जो है ये इधर साइड में है, वो पूरा कवर किया हुआ, वो कवर किस लिए करते हैं?
हम्म हम्म हम्म। अभी सन बर्निंग आ रहा है और मार्केट में अच्छा रेट है। जब आपका चमकीला अनार रहेगा तो ही मार्केट में बिकेगा।
अच्छा। हम्म।
आप सन बर्निंग वाला अनार नहीं लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते दिखाता हूँ मैं एक आधा। ये देखिए, ये सन बर्निंग ऐसा आता है।
हम्म।
अगर वो डायरेक्ट सन के कांटेक्ट में आएगा तो ऐसा हो जाता है। फिर मार्केट में
हाँ ये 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 दाने दाने खरोंच जैसे ऐसे हो जाएंगे।
हाँ तो मार्केट में इसको डिमांड कम है। आप मार्केट में कैसा अनार लेना चाहेंगे? ऐसा फ्रेश वाला अनार लेना चाहेंगे, जो एकदम पूरा चिकना है ऐसा।
हम्म। हाँ बिल्कुल एकदम साफ साफ सुथरा, बिल्कुल बढ़िया।
इसको रेट भी अच्छा रहता है। अभी ये अनार अगर 300 ग्राम का रहेगा तो वन फिफ्टी रुपीज़, डेढ़ सौ रुपये पर के जी यहाँ पे व्यापारी आके लेके जाता है फार्म से।
अच्छा, मतलब मार्केट करने में कोई दिक्कत नहीं है, कोई कहीं ले जाना, मंडी नहीं ले जाना होता, व्यापारी यहीं पे आ जाता है।
कोई दिक्कत नहीं नहीं लगता है। व्यापारी खुद यहाँ पे आता है। अभी ये हार्वेस्टिंग चल रहा है, लेबर भी उसके ही है।
अच्छा। अच्छा, लेबर भी उसी के है।
हाँ, वो ला के रखता ही, इतनी डिमांड है मार्केट में इसकी।
तो आपने जो आपने जो रेट लिया है वो लेबर भी उन्होंने लगाया, सब कुछ उन्होंने, क्या रेट लिया है आपने उनसे?
हम्म, अभी हाँ, सब सब अभी one twenty three rupees पर के जी दिया है,
कोई टेंशन नहीं, अपने आप तोड़ाना है, अपने आप लेके जाना है।
कोई टेंशन नहीं। हाँ, लेके जाना है वही।
तो सर अगर हम बात करें एक एकड़ anar ki kheti की, तो उसमें जो खर्चा है वो कितना हो जाता है?
अभी लगाने के बाद पहले साल इसका जो एक नर्सरी का रोप आता है वो रहता है पच्चीस से पैंतीस रुपए तक का, डिपेंड ऑन कौन सी नर्सरी है क्या है उसके हिसाब से।
अच्छा। जी।
और ये भगवा वैरायटी है।
हम्म। अच्छा।
ये भगवा वैरायटी का जो एक रोप लगाने के बाद एक एकड़ में मान के चलो चार सौ लगते हैं, तो ये एक पहले साल का पूरा जो खर्चा आएगा लग, हाँ सही अदर खर्चे सब मिला के वह एक लाख से सवा लाख तक आता है एक एकड़ का पहले साल में।
जो प्रिंसिपल अमाउंट सहित और और अदर खर्चे एक एकड़ का।
और पहले साल में ही अब बाहर लेते हैं बारह महीने के बाद तो हमको सौ रुपये एवरेज रेट के हिसाब से दो लाख रुपए तक हमें उससे अर्निंग होता है।
जी। मिल जाते हैं।
और डिपेंड्स ऑन अगले साल एक एक टन से बढ़ता ही रहता है इसका जो हार्वेस्ट।
अच्छा, हर साल एक टन बढ़ जाएगा।
हाँ, बढ़ जाएगा क्योंकि पौधा जैसा बड़ा होगा इसके हिसाब से अनार ज़्यादा लगने लगेगी।
अभी जैसे अभी जैसे कि हमारा जो ये प्लॉट है ये तीन साल का है, तो इसमें करीब हमें कितना अनार प्राप्त होगा?
यस यस। अभी इस साल हम पर पौधे से 12 किलो ले रहे हैं, 10 से 12 किलो ले रहे हैं।
जी। तो इससे हमें जो है आमदनी कितना होने की उम्मीद है और कितना हम इसमें से खर्चा अलग काट देंगे?
हम इस साल सात से आठ लाख तक की आमदनी का उम्मीद है और खर्चा हमारा ढाई लाख हुआ है अभी तक।
अच्छा, ढाई लाख खर्चा हुआ है।
यस यस।
तो सर आप जो है, जो किसान भाई सामने से देख रहे हैं आपके प्यारे से अनार के बगीचे को, लोगों ने देखा है ठेली पे रखा हुआ, उनके यहाँ और अदर कोई खेतियाँ होती हैं, तो इसके बारे में वो जानना चाहेंगे कि ये खेती किसान के लिए कितनी लाभदायक है, वो करे या ना करे, या हर जगह या हर क्षेत्र में ये हो सकती है?
हम्म, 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 हम्म। हाँ हो, बिल्कुल हो सकती है, क्योंकि अभी महाराष्ट्र इसका ज़्यादा जो क्रॉप है वो महाराष्ट्र में रहता है अनार का।
जी।
लेकिन अभी कर्नाटका में खेती बढ़ रही है, गुजरात में बढ़ रही है, आपके राजस्थान के यहाँ भी बढ़ रही है, तो एमपी के कुछ भाग में बढ़ रही है।
हम्म।
तो ये किसान जहाँ पे कम बारिश रहती है, 400 मिलीमीटर से कम, वहाँ पे और हल्की मिट्टी रहेगी वहाँ पे बिल्कुल लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
अच्छा, कोई दिक्कत नहीं,
हाँ, और ये इसका फायदा ये है कि एक बार लगाने के बाद आपको 20 से 25 साल तक ये आपको फ्रूट देता रहेगा।
फ्रूट देता रहेगा।
सिर्फ टेक्निक से करना चाहिए।
हाँ, मतलब टेक्नोलॉजी अपनानी पड़ेगी, ये नहीं कि मतलब लगा दिया छोड़ दिया, भगवान भरोसे नहीं चलेगा।
<laughs> यस, छोड़ दिया ऐसा नहीं चलेगा, नहीं चलेगा।
तो सर आपने जो है ये anar ki kheti, ये भगवा वैरायटी के बारे में इतना अच्छा सब कुछ बताया, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद, thank you.